राम नवमी श्री राम के आध्यात्मिक रहस्यों में गोता लगाने का एक और अवसर है राम के दो अलग अलग पहलू है एक राम है आदर्श पुत्र आदर्श भाई आदर्श राजा और एक आदर्श इंसान राम का एक और बड़ा पहलू है वह है सर्वोच भगवान परमा अयुद्या के राजा राम करुणा सहानुभूती मानवी अभूयों और इमानदारी के प्रतिक थे उन्हें मर्यादा पुरिशोत्तम भी कहा जाता था जो उनके व्यक्तित्रकोस पष्ट रूप से परिभाशत करता है उन्होंने एक आदर्श इंसान की मिसाल काइम की उन्हों चौदा साल तक जंगल में रहे उन्होंने हमें अपनी माताओं से बिना शर्थ प्यार करना और उनका सम्मान करना सिखाया वे इक आदर्श भाई के भी ततीक थे जो हर परिस्तिती में अपने भाई और बैनों के साथ खड़े होते हैं उन्होंने महान बलिदान का एक उदा स्थापित किया जब उन्होंने अपने लोगों के बड़े हितों के लिए अपनी पपनी को त्याग दिया आईए अब हम असली राम के रहस्यों को देखें राम का शाब्दिक अर्थ है वह जो आपको खुश कर सकता है एक ही राम है जो सब को सुखी कर सकते हैं वह स्वेम न पत्रत मानव आत्मा के अंदर के पाँच विकारों को मारने में मदद करते हैं रूप में वे एक पटाश के डिल्दू है वे कभी भी मानव जन नहीं लेते हैं लेकिन कलियुक के अंत्मे शरीर में अफ़्तार लेते हैं केवन प्रक्वी पर सतीव बनाने के उद्देश से अगर हम मानव आत्माएं आत्मभिमानी बनकर उन्हें लगातार याद करेंगे तो हम हमेशा के लिए आनन से भर जाएंगे। आईए हम आत्मा और परमात्मा के रहस्यों को जानें और एक आंत्रिक राम नवनी मनाएं जहां हम अपने अंदर के राख्षसों पर विजय प्राप्त करते हैं।